सो ही गाइस, बारिश के मौसम में इस तरह के बर्तन तो आपको दिखने को मिल जाएँगे। तो इसमें मैंने ऊपर और नीचे दोनों तरफ़ होल कर लिया था और ये मिट्टी का बर्तन है। इसी तरह से आपको होल कर लेना है, जैसे कि मैंने किया है। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा मोंक बना दिया है। थोड़ा सा जैसो बना रही हूँ। जैसो बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पाउडर का यूज़ किया है और पाउडर और मैंने साथ में लिया है थोड़ा सा ग्लू, जैसे कि आप देख रहे हैं, साथ में थोड़ा सा फैब्रिक कलर, वाइट कलर का अच्छे से दोनों मिट्टी के बर्तन पे लगा दिया और ये जब सूख गए तो थोड़ा सा मैंने मॉल्डेट लिया और मॉल्डेट से इसकी बाकी सारी कलाकृतियाँ करेंगे। आप चाहे तो कुछ भी बना सकते हैं, जैसा आपके माइंड में डिज़ाइन आता है वैसा आप बना लीजिए। घर को सजाने के लिए जितना हो सके अपने घर में पड़ी हुई चीज़ों से सजाएँगे ना तो ये एक मेडिटेशन होती है, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, सुकून मिलता है, रिलैक्स हो जाता है माइंड और बॉडी दोनों ही। तो जब भी आपका कुछ भी मन उदास हो तो कुछ ना कुछ अपने मनपसंद काम को करने में लग जाइए। सबसे अच्छी दवाई होती है ये अपने मन को और अपनी आत्मा को शुद्ध करने की, जिसमें भी आपका मन कर रहा है वो ही काम कीजिए। तो यहाँ पर मुझे ऐसे टाइम पे art करना बहुत पसंद आता है। जब मैं ऐसी चीज़ें बनाती हूँ तो दिमाग एकदम से शांत हो जाता है और दिमाग इतना अच्छा हो जाता है, इतना फ्रेश फील करती हूँ, बॉडी भी हल्की हो जाती है। मन और शरीर दोनों को नियंत्रित करने के लिए हमें कुछ ना कुछ काम करते रहना चाहिए जो कि हमारे मन को खुश करता हो। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा बाउल पकड़ा दिया है बुद्धा जी के हाथ में। तो ये देखिए, ये जो मॉन्क है, ये जो बुद्धा है, ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा बनने लग रहा है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। सेंटर में मैंने थोड़ा सा इसके में टिश्यू पेपर का बॉल बना के डाल दिया है, जिससे कि मैं बाद में जब इसे खोलूंगी तो ये जो बॉल है ये साफ दिखाई दे। अब आप देख रहे हैं ना, मैंने एक पेन लिया है, ये ख़राब पेन है, इसके हेल्प से मैं यहाँ पर बाल बना रही हूँ। आप देख रहे हैं ना, जो करली बाल बनाने के लिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ पेन का। आप भी इसी तरह से किसी भी ख़राब पेन का यूज़ कर सकते हैं। तो सेम मैंने दो बनाए हैं, एक में मैंने हाथ में लोटस पकड़ाया है और एक के हाथ में मैंने बाउल पकड़ाई है। तो चलो अब इसको कलर कर लेते हैं। तो कलर करने के लिए मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर यूज़ किया है। आपका जो भी फेवरेट कलर हो वो इस पर अप्लाई कर सकते हो। सारा करने करने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। अब यहाँ पर मैंने स्किन कलर ले लिया है और स्किन कलर यहाँ पर पूरा अप्लाई कर देंगे मैं कान पे और साथ में यहाँ पर जो फेस है इस पर लगा देंगे। अब यहाँ पर जो हाथों पर भी मैं स्किन कलर लगा रही हूँ, साथ में जो मैंने चिट डाली थी टिश्यू पेपर की वो भी निकाल देते हैं। अब ये देखिए, आपको जो होल है वो दिखाई दे रहा होगा ना, बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। इसी तरह का होल आपको बना लेना है। अब ये जो हमारे मोंक होते हैं ना, इनकी जो ड्रेस होती है वो ऑरेंज कलर की होती है। बुद्धा जी जो है वो ऑरेंज कलर की ड्रेस पहनते हैं। तो इसी तरह का आपको बोध बनाना है, यहाँ पर आपको ऑरेंज कलर कर देना है।
थोड़ा सा मैं यहाँ पर फ्लावर्स बना रही हूँ। यहाँ पे जो लिप्पन art होती है, अपनी मंडाला art होती है, उसके टूल्स अगर आपके पास रखे हो तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। आप देख रहे हैं ना, मैं यहाँ पर मंडाला का यूज़ कर रही हूँ। इससे मैं फ्लावर्स बना रही हूँ, कुछ लाल रंग के और कुछ पीले रंग के। रंग बिरंगे फूल यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। ये कुछ इस तरह का बनकर तैयार हो गया। जब ये सूख जाएगा तब हम आँखें बनाएँगे और छोटा सा फेस बनाएँगे। अब यहाँ पर बारी आती है ये जो हमने बॉल बनाया है इसको डेकोरेट करने की। तो यहाँ पर बॉल के लिए भी मैं यहाँ पर ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ब्लैक बहुत ही ज़्यादा प्रीटी लगेगा और इससे एक रियल लुक आएगा। तो ये देखिए बॉल पे भी हमने ब्लैक कलर कर दिया है, बहुत अच्छे वाला यहाँ पर कलर हो गया है। कितना क्यूट सा हमारा ये होम डेकोर पीस बनकर तैयार हो गया है और इसको हम सूखने देंगे। सूखने के बाद हम थोड़ा सा इसे और ग्लोसी लुक देंगे। तो ये देखिए पूरा अप्लाई कर देना है आपको इस तरह से। टॉप पर बहुत अच्छे से अप्लाई करेंगे, एक एक चीज़ की डिटेलिंग करेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बन जाएगा। अगर आपको जब भी अगरबत्ती जलानी है घर में तो आप इसका यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। एकदम से नेचुरल सी आपको फीलिंग आएगी, आपको लगेगा कि जो बौद्ध भिक्षु है आपके पास बैठे हैं। और थोड़ा सा लाइट सा म्यूज़िक चलाइएगा इसके साथ, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमने सभी कलर अप्लाई कर दिए हैं। अब थोड़ा सा मैं ले रही हूँ यहाँ पर सिल्वर कलर, फिंगर टिप पर ले रही हूँ और इसे अच्छे से लगा देंगे हेयर्स पे। आप देख रहे हैं ना कितना अच्छा यहाँ पर जो कलर है निकल के आया है। इस कलर को अच्छे से फैलाएँगे, बहुत अच्छे से यहाँ पर फैला देंगे। और अब इस जो हमने लिया है अपना बॉल, इस पर भी हम इस तरह से किनारों पर लगाएँगे, जिससे कि ये लगेगा कि ये मिट्टी का बॉल है और इसको इस तरह से डेकोरेट किया हुआ है। देखिए नेचुरल सा लुक लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये, कितना क्यूट लग रहा है। अब हम इसे नीचे से भी थोड़ा सा सिल्वर कलर अप्लाई कर देंगे, ये कुछ इस तरह से लाइनों से। सारा कलर हो गया है, अच्छे से हमने सिल्वर कलर इस पर अप्लाई कर दिया है। ये देखिए कितना प्यारा बन गया है। अब मैं यहाँ पर एक अगरबत्ती ले रही हूँ। अब इस अगरबत्ती को जलाने के बाद हम अपने ग्लास को रख देंगे कुछ इस तरह से। और जो धुआँ है ना, ये इस होल के अंदर से देखिए आपको दिखाई दे रहा है, इस तरह से धीरे धीरे धुआँ बाहर आना शुरू हो जाएगा। बहुत ही अच्छे वाला इससे लुक आएगा। ये देखिए कितना प्यारा हमारा होम डेकोर पीस बन गया है। और ये जो ग्लास है इसकी कीमत सिर्फ तीन रुपये है। और ये तीन से तीन रुपये का बोलूँ तो तीन रुपये के ग्लास से हमने ये बना लिया है। और तकरीबन ये बीस से पच्चीस रुपए में आपका बनकर तैयार हो जाता है या इससे भी कम रुपीज़ में ये बन जाता है। सो कैसा लगा आपको ये होम डेकोर पीस मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आने वाले अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। So bye bye friends.